हेलो दोस्तों, मिष्टी फ़ूड में आपका स्वागत है। नमस्कार, आज हमने शिमला मिर्च का भरवा बनाया है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप रोटी, पूरी, पराठे जिससे भी मन करे बना करके खा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप घर में इसको बना सकते हैं। मेरा वीडियो आप पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिए। चलिए देखिए हमने कैसे बनाया है शिमला मिर्च का भरवा। इसके लिए हमने दो बॉयल आलू लिए हैं और हमने दो प्याज कट करके रख लिया है और लहसुन है और दो शिमला मिर्च है। हम अब पहले मसाला तैयार करेंगे भरवा बनाने के लिए। हमने फ्राई पैन में सरसों तेल डाला है और प्याज को हम भून लेंगे। फिर हमने लहसुन का पेस्ट तैयार कर लिया है और दोनों को आप प्याज को लहसुन को आपको भून लेना है। अब बहुत ही मीडियम फ्लेम पे आपको भूनना है कि प्याज और लहसुन आपका जले ना। इसके बाद हम बॉयल आलू डालेंगे इसमें। इस तरह से आपको बॉयल आलू डाल करके आलू को भी इसमें भून लेना है। प्याज, लहसुन और आलू को भून लीजिए। इसके बाद इसके बाद मसाला इसमें हमने डाला है। फिर पहले हम हल्दी और आमचूर पाउडर और नमक डालेंगे। तीनों चीज़ एक एक करके आप डाल दीजिए। हल्दी, आमचूर पाउडर और नमक तीनों को डालने के बाद आप फिर इस तरह से तीनों को भून लीजिए जिससे हल्दी हमारी पक जाए। अब इसका मसाला तैयार करते हैं। हमने धनिया, जीरा, मेथी, मंगरेल, सौंफ का मसाला हमने तैयार किया है। अचार में यही मसाला पड़ता है। इसको भी आपको मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। अब भूनने के बाद इसको ठंडा करके मिक्सी में पीस लीजिए। थोड़ा हमने ज़्यादा पीस लिया, पीसा है अचार बनाने के लिए। हम यही मसाला दो चम्मच इसमें डालेंगे। दो चम्मच ऊपर से डाल लीजिए। इसको भूनने की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बस इस पेस्ट में आपको मिक्स कर लेना है। इस तरह से भरवा हमारा तैयार हो गया है भरने के लिए। और शिमला मिर्च लेंगे, इसको दो भाग में हम काटेंगे और अंदर का जो भी इसमें है अंदर का सब हम इसको निकाल देते हैं। और देखिए हमने लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला था, हमने ऊपर से लाल मिर्च पाउडर डाल दिया भरवा में भरने के लिए। अब हम सारे शिमला मिर्च को आलू का पेस्ट हम भर देंगे इसमें। इस तरह से आपको आलू जो भरवा हमने तैयार किया है उसको हम भर देते हैं। हमने सारे शिमला मिर्च, दो शिमला मिर्च हम लिया तो हमने भर के तैयार कर लिया। अब फ्राई पैन में हम डालेंगे सरसों तेल। तेल की मात्रा बहुत ही कम लगती है इसमें और बहुत अच्छे से ये भून जाएगा इसमें। अब सारे शिमला मिर्च को हम भरवा शिमला मिर्च इसमें हमने रख दिया। अब दूसरे तरीके से हम शिमला मिर्च देखिए आपको सर्कल शेप में इस तरह से काट लेना है और हमने जो भरवा तैयार किया है आलू का आपको भर दीजिए इस तरह से। सारे को हम इस तरह से भर देंगे। इस तरह से बहुत ही कम शिमला मिर्च में आप ज़्यादा मात्रा में शिमला मिर्च का भरवा बना करके तैयार कर सकते हैं। और हमने एक एक करके शिमला मिर्च का भरवा रख दिया।
और अब इसको आप ढक दीजिए, कम से कम पाँच से सात मिनट तक ढक दीजिए और इसे धीरे धीरे आप उलट पलट कर सेक लीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठे जैसे मन करे बना करके खा सकते हैं। एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए शिमला मिर्च का भरवा। मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा। नमस्कार, अब मिलेंगे अगले वीडियो में।